बाईस साल के लड़के Khawaja Nafay ने शाहीन शाह अफरीदी और हारिस रऊफ जैसे पाकिस्तान के सुपरस्टार गेंदबाजों को उन्हीं के घर में घुसकर उनकी औकात दिखा दी।
कि बस मुझे आके मारना ही मारना है, चाहे बॉलर शाहीन शाह अफरीदी हो या हारिस रऊफ हो, चाहे तुम डेढ़ सौ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बॉलिंग करो, तू शाहीन शाह अफरीदी होगा अपने घर का।
इसमें यह लड़का मानो कहकर आया था कि भाई दिल का मामला है अंदर, आज बजाना है और सबको बना देना है गेंदबाजों को बंदर। गजब गजब के शॉट मारे यार। मतलब इयान बिशप जैसा प्लेयर जो है डगआउट में बैठकर कह रहा था कि यार इस लड़के में यार कुछ तो बात है, एग्रेशन है, तगड़ा है और वो तगड़ापन दिखाया। शाहीन शाह अफरीदी के साथ कुछ सच में प्रॉब्लम हो गया और ये बात तमाम पाकिस्तानी एक्सपर्ट्स भी कहते रहते हैं कि अगर आप एक सौ पच्चीस, एक सौ अट्ठाईस, एक सौ तीस, एक सौ बत्तीस पे करोगे तो चाहे बाईस साल का लौंडा क्यों ना हो वो आपको फेंटा लगाएगा।
सामने कराम अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान सुपर लीग में नए से नया टैलेंट सामने आता दिखाई दे रहा है, जो आगे चलकर इंशाअल्लाह पाकिस्तान की इंटरनेशनल क्रिकेट में नुमाइंदगी करके पाकिस्तान की जीत में अपना भरपूर किरदार अदा करते नजर आएंगे। जिनमें एक तो जहांदाद हैं, उसके साथ कल के मैच के player of the match Khawaja Mohammad Nafay, जिन्होंने जीत में कलीदी किरदार अदा किया क्वेटा ग्लैडिएटर के जब वो स्ट्रगल करते नजर आ रहे थे, और फिर एक सौ सतासी का वो टोटल Khawaja Nafay की वजह से ही वो पूरा कर पाए, जिन्होंने इकतीस गेंदों पर साठ रन स्कोर किए। इस वक्त हर तरफ ना सिर्फ सोशल मीडिया बल्कि प्राइम मीडिया पर पाकिस्तान समेत दुनिया भर के ख्वाजा मोहम्मद नाफे के चर्चे। Khawaja Nafay का ये पहला P S L सीजन है और इसमें ही उन्होंने भरपूर कारकर्दगी दिखाते हुए शाहीन शाह अफरीदी हों, हारिस रऊफ हों या फिर जमान खान जो कि टॉप के बॉलर हैं, उन सब के छक्के छुड़ाते हुए जबरदस्त हिटिंग की और तीन ऐसे जबरदस्त छक्के लगाए जो कि सोशल मीडिया पर इस वक्त बड़ी तेजी से वायरल हो रहे हैं। इस सारे मामले पर भारत का मीडिया भी खुलकर ना सिर्फ Khawaja Nafay की तारीफ करता दिखाई दे रहा है बल्कि उन्हें फ्यूचर का सुपरस्टार बता रहा है, और साथ ही साथ शाहीन शाह अफरीदी के पेस के कम होने की भी खुलकर बात की जा रही है कि ऐसा क्या हुआ कि शाहीन शाह अफरीदी जो एक सौ चालीस, एक सौ पैंतालीस की एवरेज बॉल करवाते थे वो अब एक सौ पच्चीस तीस पर आ चुके हैं। इस पर भी आपको भारतीय मीडिया का तबसरा दिखाते हैं, लेकिन ख्वाजा मोहम्मद नाफे के बारे में क्या कुछ कहा जा रहा है आइए आपको इस वीडियो में दिखाते हैं।
बाईस साल के लड़के Khawaja Nafay ने शाहीन शाह अफरीदी और हारिस रऊफ जैसे पाकिस्तान के सुपरस्टार गेंदबाजों को उन्हीं के घर में घुसकर उनकी औकात दिखा दी। हाँ, मतलब ये जो लाहौर में मैच चल रहा था क्वेटा ग्लेडिएटर्स और लाहौर कलंदर के बीच में, इसमें यह लड़का मानो कहकर आया था कि भाई दिल का मामला है अंदर, आज बजाना है और सबको बना देना है गेंदबाजों को बंदर। गजब गजब के शॉट मारे यार। मतलब इयान बिशप जैसा प्लेयर जो है डगआउट में बैठकर कह रहा था कि यार इस लड़के में यार कुछ तो बात है, एग्रेशन है, तगड़ा है और वो तगड़ापन दिखाया। सिंगल हैंडेडली इस लड़के ने शाहीन शाह अफरीदी की टीम को दूसरी हार का सामना करवाया और जितनी जानकारी हमें मिली है शायद लाहौर के अंदर क्वेटा ग्लेडिएटर ने पहली बार इनको हराया है, जितना मैच देखने में हमको सुनाई पड़ा। अगर गलत था तो कमेंटेटर को आप गाली दे सकते हैं।
लेकिन इकतीस बॉल में वो जो साठ रन की पारी खेली गई ख्वाजा की तरफ से, उसने इस मैच को अलग तरह से पलट दिया। क्वेटा ग्लेडिएटर की बल्लेबाजी पर्सनली मुझे बहुत ही वीक नजर आती, क्योंकि शुरुआत में तीन चार प्लेयर तो हैं, लेकिन उस चार के बाद जो नीचे हैं उनको लेकर मेरे जहन में क्वेश्चन मार्क बढ़े हैं। ऐसे में मेरे मन में डाउट था कि कौन ज्यादा गड्ढा होगा, गेंदबाजी वाले लाहौर की या बल्लेबाजी में क्वेटा की। क्वेटा ने बल्लेबाजी में कोई कमी नहीं छोड़ी थी, वो तो इस लड़के ने अपने दम पर यह मैच जिता दिया, वरना मौका बनाया था। हालांकि शाहीन की वो जो एक सौ पच्चीस एक सौ अट्ठाईस वाली गेंद थी उसने भी कोई कसर नहीं छोड़ी थी मैच हारने में, और वही नतीजा है कि हार। I mean Shaheen Shah Afridi के साथ कुछ सच में प्रॉब्लम हो गया, और ये बात तमाम पाकिस्तानी एक्सपर्ट्स भी कहते रहते हैं कि अगर आप एक सौ चालीस, एक सौ बयालीस, एक सौ पैंतालीस की रफ्तार में गेंद अंदर बाहर करोगे तो आपकी गेंद को लेकर सामने वाले बल्लेबाजों में खौफ आएगा। लेकिन अगर वही गेंदबाजी आप एक सौ पच्चीस, एक सौ अट्ठाईस, एक सौ तीस, एक सौ बत्तीस पे करोगे तो चाहे बाईस साल का लौंडा क्यों ना हो, वो आपको फेंटा लगाएगा, वो आपको रैप्टा मारेगा, और वही रैप्टा जो है वो शाहीन शाह अफरीदी कप्तान को पड़ा था। हालांकि बाबर आजम के फैन आज बड़े खुश होंगे, कह रहे होंगे जी बढ़िया हुआ, हमारे वाले में तुरंत चिपकाते थे, पुअर कैप्टनसी फ्रॉम बाबर आजम। अब क्या हो रहा है, शाहीन जब से इंटरनेशनल में कप्तान बने वहां डूब गए, यहां बनने आए यहां डूब गए। इनफैक्ट शाहीन शाह अफरीदी को लेकर कहा जा रहा है कि इनकी टीम जो अच्छा कर रही थी वो राशिद खान की वजह से थी। राशिद एंड में बैटिंग करते थे, मिडिल ओवर में बॉलिंग करते थे, और क्योंकि इस सीजन राशिद खान नहीं है तो क्या ये टीम टॉप फोर में जगह बना पाएगी? वेल, पता नहीं पता नहीं। लेकिन ये हैरानी की बात है कि अगर आपके पास तीन तीन प्लेयर ऐसे हैं जो इंटरनेशनल प्लेयर है, शाहीन शाह अफरीदी, हारिस रऊफ और जमान खान, और ये तीनों पाकिस्तान की टीम में खेलने वाले प्लेयर हैं, फिर आपके पास सिकंदर रजा जैसा ऑलराउंडर है, उसके बावजूद आप मैच हार रहे हो। और पिट भी यही रहे, बाकी जो दो लड़के हैं सलमान फयाज, वो उतना पिटे नहीं है, उन्होंने ठीक ठाक किया है, पिटने वाले यही तीन लोग हैं। तो ऐसे में फिर सवाल ये है कि यार इनका टैलेंट फुस हो गया है, पिच पाटा हो गई है, या किस्मत जो है शाहीन ने कप्तान बनने के बाद उनसे रूट कर कहीं दूर। खैर मेरे लिए मैच का बढ़िया मूवमेंट वही था, ख्वाजा ने जो वो उठकर एक शॉट मारा था ना ऐसे फटाक से छक्का, यार क्या बेहतरीन शॉट था। या शाहीन को जो छक्का मारा था, I mean कुछ शॉट तो लड़के क्या ऐसे थे जो दिल छू गए थे। और अब शाहीन पर सवाल हो रहे हैं कि शाहीन शाह अफरीदी वाकई में अपने दम पर जीत रहे थे या राशिद और बाकी लोगों की जो ब्रिलियंस थी उसके साथ वो जीत रहे थे। हालांकि क्वेटा को भी अभी बहुत काम करना है क्योंकि ये मैच इतना एंड तक जाना नहीं चाहिए था। उनकी बैटिंग में डेप्थ ना होना उनके लिए एक सीरियस समस्या है और उस समस्या का सामना उन्हें आज भी करना पड़ा जब आखिरी ओवर में चार रन चाहिए थे, क्योंकि मैच फंसा दिया गया था। हालांकि क्वेटा की गेंदबाजी जो है मेरे हिसाब से बड़ी शानदार है, क्योंकि अकिल हुसैन जो है यार क्या कमाल की गेंदबाजी कर रहा है लड़का, कमाल की गेंदबाजी है। मतलब अकिल ने आ, अलग लेवल पे गेंदबाजी की, फखर जमान को शुरू में चकाया, एक कैच भी ड्रॉप हुआ उसके बावजूद भी आउट किया। और अगर आपका ओपनिंग स्पिनर जो है वो चार ओवर में सत्रह रन देकर दो विकेट निकाल लेता है तो टी ट्वेंटी मैच में सामने वाली टीम की लग जाती है, और वही जो है यहां लगा। शफीक को उसने आउट किया, उसने फखर जमान को आउट किया, और ये दो पाकिस्तान के परमानेंट प्लेयर है, मतलब बड़े प्लेयर हैं परमानेंट जो उनकी टीम में खेलते हैं, उन दो को छकाया। Mohammad Amir was again good, चार ओवर तैंतीस रन एक विकेट, मुझे मजा आ रहा था। थोड़े बहुत रन उनकी किस्मत खराब थी, एक दो कैचेस ड्रॉप हुए, बट जिस जिस जगह वो गेंदबाजी करते हैं शुरुआत में आकर और एंड में वो कमाल है। और आमिर का रिदम जो है वो शाहीन शाह अफरीदी से कहीं ज्यादा बेहतर है। मतलब मैं एज अ व्यूअर उन्हें ज्यादा एंजॉय कर रहा था, उनके अंदर आती बाहर आती गेंद, बढ़िया स्पीड भी थी। खैर आपको बता दें लाहौर ने टॉस जीता था, बल्लेबाजी करने का फैसला किया। फखर जमान टाइम टाइम फिस, वांडर डूसन टाइम टाइम फिस, शफीक टाइट फिस, फिर एक जबरदस्त पारी जो है वो खान साहब और साहिबजादा फरहान के बीच में बढ़िया मार मारी लड़के ने, उधर भी खान ने बढ़िया मारा, सत्रह बॉल पे पैंतालीस रन, दो सौ चौसठ का स्ट्राइक रेट, बढ़िया, मतलब ट्रीट टू वॉच था। सिकंदर रजा भी सही थे, आमिर को छक्का मारा लेकिन फिर आउट हो गए। ब्रेथवेट ने कोशिश की, शाहीन अफरीदी भी एक दो शॉट मारकर आउट हुए, बट अगेन एक सौ सत्तासी थोड़ा कम था, एक सौ सत्तासी से ज्यादा बनना चाहिए था। लेकिन क्वेटा की बैटिंग की डेप्थ को देखकर मुझे लग रहा था शायद क्वेटा फंस जाए, मुझे ऐसा लगा था शुरू में शायद क्वेटा फंस जाए क्योंकि शाहीन, हारिस, जमान ये अच्छे गेंदबाज हैं। लेकिन फिर जेसन रॉय और सऊद शकील की शानदार शुरुआत, हालांकि जमान खान ने वो जो बॉल पे बोल्ड मारा था, उफ, सऊद शकील को बढ़िया यॉर्कर अंदर आती बॉल, लेकिन उसके बाद फिर धीरे धीरे पकड़ जो है छूटने लगी। लेकिन क्वेटा को अगर इस सीजन में अच्छा करना है तो उन्हें अभी भी रदरफोर्ड और सरफराज अहमद को लेकर सोचना पड़ेगा, क्योंकि सरफराज का वो टच नजर नहीं आ रहा है, वो कॉन्फिडेंस या तो अभी दिख नहीं रहा है, या उन्हें क्योंकि इतना पीछे उनके साथ गलत हुआ है, टीम से बाहर हो गया, इधर कर दिया गया, वो कर दिया गया, तो फंसे पड़े। खैर जो भी है, ये मैच फिलहाल इंटरेस्टिंग था, लेकिन ख्वाजा की तारीफ करनी होगी, शाहीन को छक्के मारे, हारिस को छक्के मारे, और अगर आपके दोनों प्रीमियम बॉलर लगभग दस की इकॉनमी से रन दे रहे हैं तो फिर आपकी टीम की हार होना तय है। तो लाहौर के अंदर ही शाहीन की दूसरी हार, आ, मेरे तो लगा कि आमिर के सामने शाहीन दिखे बेकार। आप क्या सोचते हैं, कौन सी टीम है जो जाएंगे?
ना ये बंदा पेसर से डरता है, ना ये बंदा स्पिनर से डरता है, बस एक ही काम करना जानता है, वो ये है कि बस मुझे आके मारना ही मारना है, चाहे बॉलर शाहीन शाह अफरीदी हो या हारिस रऊफ हो, चाहे तुम डेढ़ सौ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बॉलिंग करो, तू शाहीन शाह अफरीदी होगा अपने घर का, तू हारिस रऊफ होगा अपने घर का। भाई मैं तो सोच के आया हूं कि मैं मारूंगा, और Khawaja Nafay ने आज वही किया। भाई साहब ने इकतीस गेंद पे साठ रन की पारी खेली है और एक हारा हुआ मुकाबला जिता दिया है क्वेटा ग्लेडिएटर्स को। बहुत ज्यादा नाम हो रहा है और होना चाहिए। अगर आप मेहनत करते हैं और आगे आप अपनी जर्नी को देखना चाहते हैं तो भाई मेहनत के अलावा और कुछ नहीं है। आप यकीन माने Khawaja Nafay ऐसे लाखों लोगों के लिए जो है ना रातों रात सितारा और आइडल बन चुका है, क्योंकि कोई सोच नहीं सकता कि फेसबुक से भी कोई स्टार बन सकता है और P S L खेल सकता है। आज एक सौ सतासी रन सात विकेट खोकर लाहौर कलंदर्स ने बनाए थे। एक सौ अट्ठासी रन का टारगेट था और Khawaja Nafay ने ऐसी बल्लेबाजी की कि ये टारगेट जो है बहुत ज्यादा बौना नजर आने लगा इनके सामने। आज इस खिलाड़ी ने क्या किया वो मैं आपको बताता हूं। संतानवे मीटर का छक्का मारा, एक सौ पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटे की ऊपर की रफ्तार से गेंदबाजी की थी। हैरिस रऊफ ने उसी ओवर में दो छक्के मारे हैं। इकतीस बॉल पे साठ रन, चार चौका और तीन छक्का मारा है।